हम हमारी फैमिली के लिए कुछ भी कर सकते हैं पर किस हद तक जाना सही है हलो फ्रेंड्स आज के हमारी मूवी सेरेनिटी ये 2019 की एक थिलियर ड्रामा मूवी है ये इसी थीम को एक्सप्लोर करती है एक फिशर मैन की एक्सवाइब उसके पास आती है उसे हल्प मांगती है उसे हल्प करने के लिए एक किस हद तक जाएगा ये इस मूवी की स्टोरी लाइन है इस मूवी का एक्चुल कंसेप्ट ये एक अलग लेवल का है जो आपको इस वीडियो को देखने के बाद पता चलेगा इसके एंडिंग भी ट्विस्टेड है तो लास्ट तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा वीडियो स्टार्ट करने से पहले में आपसे बज़र रिक्वेस्ट करना चाहता हो उसकी बोड़ पर उसका एक फ्रेंड भी काम करता है जिसका नामे ड्यूक यह हमेशा टुना फिश की फिशिंग करते है इनका आइलन जिसका नामे प्लेमद इस पर जो भी टूरिस्ट आते है वो हमेशा इनने पैसे देते हैं फिशिंग करने के लिए आज भी ऐसे ही फिशिंग करने के लिए आए हुए थे इन्होंने बेट डाली और बेकर को एक बड़ा सा टुना मिला बेकर रियलाइस करता है जिस फिश को वो बहुत टाइम से ढूनने की कोशिश कर रहा था यह वही फिश है एक बहुत बड़ा टुना फिश जो हमेशा बेकर के हाथ से निकल जाता है उसकी जित थी इसे तो वो पकड करी रहेगा according to rules इसे अब अपने टुरिस्ट को फिशिंग का रोड देना चाहिए था पर इस फिश को पकडने के लिए वो खुद अपसेस्ट है टुरिस्ट इस पर बहुत गुसा हो गए उसे और और ले रहे थे पर बेकर उन्हें चाकू दिखाता है और शान रहने के लिए पूरे दिन तक बेकर ने इसी फिश को पकड का रखा फाइनली इस फिश को मारने वाला था पर फिर से फिश उसके हाथ से निकल गया टुरिस्ट बहुत ही गुसा थे और इस स्ट्रिप के लिए उन्हें पैसे नहीं देंगे बेकर के फ्रेंड ड्यूक को पैसो के जरुवत है क्योंकि उसके ग्रैंड डॉटर यूनिवरसिटी में पढ़ती है बेकर हमेशा इस तरह से कुछ ना कुछ तो करता रहता है तो इस वज़े से वो ब्रोक हो चुका है इन्होंने शीप में जो पेट्रोल लाला था उसके भी पैसे वापस नहीं आये बेकर ड्यूक से कहता है कि तुम्हारे पैसे में वापस कर दूँगा बेकर ड्यूक को इस डेकी वी पैसे दे नहीं पाया इसके बाद बेकर को हम ड्यान के साथ इंटिमेट होता देख सकते है ड्यान का हस्बन उसके साथ नहीं है उसका बेटा भी एक अलग सिटी में काम करता है इस वज़े से बेकर और ड्यान में अफेर है बेकर को पेसिक की ज़रुत थी तो डायन ने उसे हेल्प की बेकर यहाँ डायन को उसके बेटी के बारे में पुछता है डायन के बेटी को भी सही से फीशिंग करना आता है बेकर को लगता है कि अगर वो डायन के बेटी को फीशिंग के लिए लेकर गया तो शायद एक good luck होगा अब अपने friend Duke को वो फेसे fishing के लिए नहीं ले जा सकता क्योंकि सही से उसे pay नहीं कर पाता Dan के पास एक cat थी जो गुम हो जुगी थी वो बेकर को कहती है कि प्लीज मुझे वो cat ढून कर दो इसके बाद वो बार में आया यहां इस island पर हर आदमे को हर एक चीज पता होती है इसके बीचे का reason हमें आगे पता चलेगा बार्टेंडर को भी यह पता था तो उससे कहता है कि अगर तुम इस fish से इतने obsessed हो तो तुम उसका नाम क्यों नहीं रख दिया बेकर कहता है उसका नाम justice है रात में बेकर ड्यूक के बास आया उसने उसे pay कर दिया और कहा कल फिर से मेरे साथ आना वो फिर से उस fish को ढूणने की कोशिश करने वाला है बेकर रात में घर आकर फिर से drunk हो गया उसे अपने बेटे की याद आई उसके साथ fishing करने की memories वो याद करता है अगले दिन वो ड्यूक के साथ fishing पर गया पुरा दिन उसने वेट किया पर फिर भी उसे वो टूना नहीं मिला वापस आने के बाद वो ड्यूक से कहता है तुम मेरे लिए bad luck हो तुम्हारे bad luck की वज़े से तुम्हारे wife भी मर गई उसने जान बोच कर ड्यूक को hurt किया ताकि वो उसके साथ काम ना करे एक अच्छी से job ढून ले जिससे वो अपनी granddaughter के लिए पैसे भीज़ सकता है रात में जब baker बार में था तो उसके पास Karen आई Karen उसकी ex-wife उसे कहती है कही अकेले में मुझे तुमसे बात करनी है तुम सही थे और में गलत इनकी बातों से हमें पता चलता है ये बेकर बहले आर्मे में था Karen के साथ जब उसका divorce हुआ उसके बाद वो खायब हो चुका था इस island पर भी वो एक अलग नाम से रह रहा है ये जब अकेले थे तो Karen उसे कहती है मेरा husband मुझे बहुत मारता है वो पहले से island था पर अब वो एक अलग लेवर पर जा चुका है बेकर बोच्टा है मेरे बेटे Patrick का क्या Karen कहती है वो हमेशे अपने room में computer game ही खेलता रहता है उसकी teacher कहती है क्यों बहुत ही talented है Karen नहीं चाहती उसका husband Frank उसके बेटे को भी hurt करे इसी वज़े से उसे help मांग रही थी वो कहती है कल में मेरे husband के साथ तुम्हारे boat पर fishing पर चलूँगी वो ही sea में हम इसे मार डालेंगे इस काम के लिए उसे 10 million dollars देने वाली है बेकर ने इसके लिए उसे मना कर दिया जब केरन चली गी तो बेकर को ढूंटे ढूंटे एक suit में का आदमी आया हुआ था इसका नाम है Reid Reid अपनी watch देखता है और उसे timing ज़रा off लगती है क्योंकि बेकर उसके हाथ से निकल गया था आज रात बेकर ने अलग fish की fishing की उसे अच्छे से पैसे मिलके जब वो घर आया तो अपनी cat ढूंटे ढूंटे डायन उसके घर आयी थी वो उसे बुशती है कल राज जिसके तुम साथ थे वो बहुत ही beautiful है एक दो दिनों में उसका hazard भी आने वाला है वेकर कहता है मैं उन्हें fishing पर नहीं लेकर जाऊंगा वो डायन से बाद नहीं करता वो अक लीप से पानी में जम करता है उसे पानी में हमेशा अपने बेटे का presence महसुस होता है उसमें और उसके बेटे में कुछ ना कुछ तो connection है जो इतने दूर होने के बाद भी वो एक दूसरे का presence महसुस करते है इसके बाद कैरन का husband Frank यह भी island पर पहुँच गया कैरन उसे जल्दी expect नहीं कर रही थी पर उसे मिलने के लिए एक दिन पहले वो आ चुका था आने के बाद तुरंद वो कैरन के साथ intimate होना चाहता था उसने उसे अंड्रेस किया वो नोटिस करता है कैरन की body पर एक mark है वो इसके बाद में उसे पूछता है कैरन को इसका reason पता नहीं था इसके बाद उसने एक घंडे तक अपनी बेल्ड से उसे बहुत मारा नेक सिन में बेकर इस owner को भी पता था कैरन को उसके हस्बन ने मारा है वो जब बोट पर था तो उसके पास कैरन और फ्रैंक आया फ्रैंक कहता है कि मेरी wife बता रही थी तो मुझे fishing पर नहीं लेकर जाने वाले वेकर कहता है मैंने कुछ violations किये थे इस वज़े से मैं किसी को भी अकेले बोट पर नहीं लेकर जा सकता फ्रैंक ने कहा इस island पर कोई भी rule नहीं है वो अमीर है तो किसी को भी manipulate कर सकता है बेकर फिर भी इसके लिए मना कर रहा था फ्रैंक कहता है कल तुम आओ या नाओ साथ बज़े में तुमारे यहाँ वेट करूंगा तुम्हें दिखा दूंगा कि पेसो की power क्या होती है बेकर अपने fish sale करने के लिए आया हुआ था वहाँ का आदमी उसे कहता है तुम्हें कोई ढून रहा था यहाँ वही suit वाले आदमी रीड की बात हो रही थी नेकसिन में हम देखते है कि बेकर अभी-अभी टायन के साथ इंटिमेट हुआ टायन बेकर से कहती है कि तुम बहुत ही gentle हो कभी भी किसी को hurt नहीं कर सकते जब भी मेरी cat गुम हो जाती है तुम्हें help करते हो मुझे लगता है से लेकर जा सकते है बेकर कहता है तुम्हारा luck खराब है ड्यूक कहता है कि मुझे पता है मेरा सोच करी तुमने मुझे hurt किया था बेकर फिर ड्यूक के लिए मान गया यहावर वो land के उपर एक bird देखता है जो हमेशा sea के उपर ही उड़ता है यह बहुत याजीब था जैसे कि वो बेकर को sea में चलने के लिए बुला रहा था क्यारन बेकर को समझाने के लिए फिर से उसके पास आए बेकर कहता है वैसे तुम्हें fishing लेकर जाओंगा यह तुम्हारे husband को नहीं मारने वाला क्यारन कहती है फ्रैंक मुझे और शायद हमारे बेटे को भी मारेगा क्या है सही होगा मुझे पता है तुम दोनों में connection है हमारा बेटा तुम्हें computer screen से देख सकता है इसके बाद हम देखते है कि directly fishing पर आय हुए है fishing पर फ्रैंक बेकर से पुछता है इस town में कुछ call girls है क्या उनके बारे में तुम्हें पता है क्या उनका address तुम मुझे दे सकते हो बेकर ने इसके लिए मना कर दिया उससे पुछता है क्या तुम्हारा कोई बेटा है फ्रैंक कहता है कि मेरा एक staffson है वो हमेशा अपने computer पर ही लगा रहता है मैंने एक दिन उससे पूछा कि दिन भर तुम यही क्यों करते रहते हो तुम्हें कुछ अलग चीज़ करनी चाहिए उसने मुझे कहा कि अगर मैं games नहीं खेलूँगा तो तुम्हें मार डालूँगा फ्रैंक कहता है एक दिन में ही उसे मार डालने वाला हूँ इस पर बेकर को बहुत जादा गुस्सा आ गया वो उसे मार डालने वाला था तब ही इन्होंने एक बड़ा सा shark catch किया एक catch करकर face से वापस आते है फ्रैंक को actual में एक टुना fish catch करना है तो इस वज़े से कल वो face से fishing के लिए आएगा बोट पर जो भी हुआ यह सब ड्यूग ने सुना था उसे पता चल गया कि इनमें कुछ ना कुछ तो connection है वो राद में बेकर से बात करता है बेकर उसे सब कुछ situation समझा देता है ड्यूग ने का कि तुम किसी को मार नहीं सकते तुम दिल के अच्छा आदमी हो यह करना बहुत गलत होगा फ्रैंक बेकर के बेटे को हट कर सकता है तब उसने decide क्या है कि वो फ्रैंक को मारने वाला है वो ड्यूग को कल उसके साथ आने के लिए मना करता है बेकर जब उने बोट पर था तो उसके पास कैरन आई कैरन उसे एक रिंग दिखाती है कहती है इसी रिंग से तुमने मुझे प्रपोस किया था बेकर गराज में काम करता था एक काड़ी के पार्ट से उसने रिंग निकाली और यही कैरन को दी थी वो कहती है हमारे बीच जो भी हुआ था यह सब कुछ चीज़े मुझे याद है एक ब्रीच के नीचे हम फर्स टाइम इंटिमेट हुए थे उसके साथ इंटिमेट होने की कोशिश कर रही थी बेकर कहता है तुमने मुझे दोका दिया है लोग बदलते नहीं कैरन ने उसे दोका दिया इसका रेजन ये भी था कि बेकर जब अपनी डूटी से वापस आया तो बहुत ये डिस्टब था वो कैरन पर ध्यान नहीं देता था कैरन कहती है कि मुझे गलती हुई है तुमने अभी अभी कहा कि लोग चेंज नहीं होते उस रात बीज के पास जो लड़की थी मैं आज भी वही लड़की हूँ वो उसके पास आये तो बेकर ने उसे किस कर लिया ये दोनों यहाँ पर इंटिमेट हो जाते है कैरन के बौडी पर फ्रैंक के मारने की निशान भी थे इंटिमेट होने के बाद कैरन उसे कहती है क्या कल तुम उसे मार दोगे बेकर कहता है कि हाँ पर हम दोनों की रिलेशनशिप हम कंटिनूर नहीं करेंगे कैरन इसके लिए मार जाती है क्योंकि सिर्फ उसके बेटे को बचाना उसके लिए इंपोर्टन्ट है बेकर जब घर पर आया क्याता है एक फिश फाइंडर है जिस तुना फिश को तुम हमेशा से ढूंड रही हो इसे तुम आसनी से ढूंड सकते हो हमारे कंपनी के लिए बहुत ही इंपोर्टन्ट है कि तुम उस फिश को ढूंड लो यह बात बहुत ही अजीब थी बेकर ने पूझा तुम कल के बारे में क्या जानते हो रीड ड्रंग था तुम उसने बोल डाला कल उस आदमी को मत मारना बेकर उस पर गुस्सा हो गया उसे धमकाता है और पोश्टा है तुम उसके बारे में कैसे पता चला रीड कहता है कि मुझे मत मारो मैं सिर्फ इस गेम का हिस्सा हूँ इस गेम के मैं रूल हूँ यह बात बेकर को क्लेर नहीं थी तो रीड उसे समझाता है यहाँ पर जो भी चल रहा है यह सब एक गेम है हम सब एक गेम के अंदर है इस गेम में छोड़े छोटे हिस्से भी है जैसे कि डायन की क्या ढूनना, फिशिंग करना, पिछले कुछ दिनों से इसमें डिस्टरबंसिस आ रही है तुमारा फ्रैंक को मारना ये इस गेम का पार्ट नहीं है, according to the rules हम किसी भी आदमे को इस गेम में मार नहीं सकते रीड को भी एक क्वेशन आया है, कि creator ने अब rules क्यों चेंज कर दिया है, हमें पता चला कि इस गेम को जिसने create किया है, ये बेकर का ही बेटा Patrick है, इसके बाद डारेक्ली सुबा हुई, बेकर अपने alarm से जल्दी उट गया था, वो जल्दी से बेट से उटने की कोशिश करता है पर एक games के rules उसे रोक रहे थे, उसने फिस सब को चीज़े notice करना start किया, आज बेकर जाकर fish नहीं पकड़ने वाला, तो काड़ी के radio पर भी आया, कि जाओ और fish पकड़ो, उसे जो भी memories है, इनको लेकर वो wonder गयता है, वो खहां से आया, और यहां क्यू है, ये सब उसे questions आ रह पेकर इस पर हसने लग गया, वो कहता है, जब इस game से मैंने तुम्हें मांगा था, तो मुझे नहीं मिला, अब इस game को मेरी जरुरत है, तो मुझे सब कुछ मिल रहा है, इसके बाद जब वेकर signal पर आया, तो जब तक red light चला नहीं जाता, उससे पहले वो गाड़ी चला नह इसके thought कैसे है, इस सब को लेकर, बेकर उससे question पुछता है, टोनर serious हो गए, कहती है, जाओ और fish पकड़ कर लाओ, जादो कुछ सोचो मत, ये message game ही बेकर को दे रहा था, बेकर का plan है, जो game उसे बता रहा है, ये चीज वो नहीं करेगा, तो इसके बाद वो बार में आ गया, वो बहुत जादा drunk होना चाहता था, बार टेंडर उसे बोचता है, क्या तुम आज fishing नहीं जाने वाले, उसने कहा, कि जाओ और fishing करो, किसी भी tourist को मत ले कर जाओ, वो हमेशा disturb करते रहते है, बार टेंडर भी game का ही उसे message दे रहा था, game नहीं चाहता, कि बेकर किसी को भी मार Nixon में देखते है, कैरन जब नीन से उठी, तुझे सब कुछ blood दिख रहा था, वो Frank के पास गई, तो Frank injured था, उसे कल रात कुछ लोगों ने बहुत मारा है, इसी वज़े से आज वो fishing पर नहीं जा सकता, बेकर गेम के opposite करना जाता है, Frank को मारने के लिए, वो अपने boat तक तक नहीं आपाएगा, इस बात से बेकर बहुत जादा डिस्टब हो गया, Frank injured है, पर फिर भी कैरन उसे रीजाने की कोशिश करती है, तुमने मुझे promise किया था, एक fish लाकर दोगे, Frank बहुत ही egoistic है, तो डिसाइड करता है, इंजोर होने की बावजूद, वो fishing पर जाने वाला है, बेकर नारास था, तो C के पास आकर ड्रंग हो गया, बेकर के पास रीड आया, बेकर उसे कहता है, मुझे समझ में नहीं आ रहा, कि मैं यहाँ क्यू हूँ, मेरा existence क्या है, क्या मैं पागल हो चुका हूँ, रीड कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, हमें कुछ भी पता नह में एक गेम क्रेट करता रहता है, उसके स्टेफ फादर हमेशा उसकी मदर को मारते रहते हैं, इन्हीं आवाजों से बचने के लिए, उसने अपने आपको डिस्ट्रैक किया है, और वो चाहता है कि मैं जाकर फ्राइंग को मार डालो, यह बच्छा वाइलन्ड हो रहा है, अ कारन ने फ्राइंग को मना लिया है, वो दोनों तुम्हारे बोर्ट पर तुम्हारा वेट कर रहे है, बेकर ड्रंग था पर फिर भी जल्दी से बोर्ट पर पहुच आता है, बेकर और कैरन दोनों फ्राइंग को बोर्ट में बिठा कर C में लेकर गए, यह उसे मारने वाले तब ही बोर्ट में से डायन का बेटा बाहर निकला, उसने बेकर से कहा कि आपने मुझसे कहा था कि मैं आपका गूड लख हो, इसी वज़े से मैं आपके साथ आ गया, गेम में यह जो सब रेजिस्टन्स आ रहे है, यह रिप्रेजेंट करते हैं, रिएटर पैट्रिक की इन अपने स्टेप डायट को मारने वाला है, पर वो डरता है, क्या सही, क्या गलत, इन सब चीज़ों को लेकर वो सोचता रहता है, इसी वज़े से उसने गेम में भी ऑपस्टैकल क्रियेट किये थे, डायन के बेटे के सामने बेकर मर्डर नहीं कर सकता, पर फे भी उसने डिसा करने के लिए आया था, बेश का रोड बेकर उसके हाथ में दे देता है, फिश बहुत ही स्ट्रॉंग है, तो फ्रैंक उसे कंट्रोल नहीं कर पाया, फ्रैंक फिश के साथ ही पानी में गिर गया, फिश और फ्रैंक दोनों अटेश्ट थे, तो ये फिश उसे अपने साथ ले कर गया, ये सब एक एकसिडेंट की तरह लगा, तो डायन की बेटे को कुछ भी शक नहीं गया, बेकर को कोई भी लीकल ट्रॉबल नहीं होगा, इसके पैरलल में, रियल वर्ल्ड में हम देखते है, पैट्रिक जाकर अपने स्टेप डायट को मार डालता है, फिर पुलीस को पैट्रिक की मदर ने का, मेरा हस्बन मुझे मार रहा था, पैट्रिक मुझे बचाने के लिए आया, सेल प्रोटेक्शन के लिए उसने अपने स्टेप डायट को मार डाला, पैट्रिक की जब हीरिंग हुई, तो उस पर कोई भी चार्जिस नहीं लगे, पैट्रिक का घर हमे उसे मार डाला, मुवी की गेम में हम जो भी सिचुएशन देख रही थी, यह सब पैट्रिक की सिचुएशन से सेम थी, अब हम गेम में देखते हैं, फ्रैंक तो मर चुका है, जैसे बेकर ने कहा था, कि वो और कैरन एक साथ नहीं रह सकते, तो कैरन उसे छोड़ कर जा रही है, कैरन उसे कहती है, कभी ना कभी तुम पैट्रिक से मिलोगे, जैसे कैरन ने कहा था, वैसे पैट्रिक का कॉल बेकर को आया, बेकर उसे बात करकर बहुत ही खुश था, पैट्रिक कहता है, कि अब मैं गेम में कुछ चेंजस करूँगा, वो इस तरह से इसे डिसाइन कि ओख खुद आकर बेकर से मिल सकता है, गेम में चेंजस हो है, और पैट्रिक ने उसका खुद का कैरेक्टर इंट्रोड्यूस किया, बेकर को अपना बेटा मिल गया, पैट्रिक ने गेम में भी एक हैपी एंडिंग कर दी, इसी तरीके से यह अलग सी मूवी एंड हो जाती अगर आपको इस मूवी का कंसेप्ट अच्छा लगा, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा, बहुत सारी मूवी लेकर आते रहता हो, तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे, बेल नोटिवेशन आइकोन दबना मत भूलेगा, हम फिर से मिलेंगे और एक नए मूवी के साथ, तब तक लिए थैंक्यू, और आप अपने आपका खैल रखिये,